हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार। मैं प्रियंका स्वागत करती हूँ आप सभी का आपके अपने चैनल TargetTeacherJob में। दोस्तों, आज हम DELED 3rd Semester का सामाजिक अध्ययन विषय देखेंगे और ये है आपका क्लास नंबर 32। तो दोस्तों, यहाँ पर हम लोग देख रहे थे अध्याय 13। इसके पहले वीडियो में हम लोगों ने देखा था अध्याय 13 के अंतर्गत केंद्र और राज्य के बीच क्या संबंध है और उसमें क्या-क्या चीज़ें आती हैं। जैसे हमने देखा था संघ सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूची। और संघ सूची के अंतर्गत क्या-क्या विषय आते हैं, तो इस संघ सूची में राष्ट्रीय महत्व से संबंधित विषयों को रखा जाता है और राज्य सूची में अगर बात करें तो क्षेत्रीय महत्व से संबंधित विषयों को रखा जाता है, वरीयता दी जाती है। और समवर्ती सूची में दोनों ही यानी कि संघ सूची और राज्य सूची से संबंधित विषयों को सम्मिलित किया जाता है, जिस पर राज्य सरकार और केंद्र सरकार दोनों ही कानून बनाती है। लेकिन अगर किसी तरह का गतिरोध उत्पन्न हो जाता है तो वहाँ पर केंद्र सरकार के कानून को मान्यता दी जाती है। ये सारी चीज़ें हम लोगों ने इसके पहले वाले वीडियोज में देखी है। तो दोस्तों, यहाँ पर आज हम देखेंगे सरकार के अंग के विषय में। तो प्रत्येक सरकार के तीन अंग होते हैं, चाहे वो सरकार केंद्र की हो या फिर राज्य की हो। क्लियर? तो चलिए देखते हैं सरकार के अंग। यहाँ पर देखिए, व्यवस्थापिका पहला है, जिसमें व्यवस्थापिका में केंद्र में उसे संसद और राज्य में विधानमंडल कहा जाता है और इसका जो कार्य होता है वो होता है कानून बनाना व्यवस्थापिका का। और इसी तरह से अगर हम देखें कार्यपालिका, तो कार्यपालिका ये सरकार का दूसरा प्रमुख अंग है। तो ये केंद्र में केंद्रीय मंत्रिपरिषद के नाम से जानी जाती है और राज्य में राज्य मंत्रिपरिषद के नाम से जानी जाती है। और इसका जो कार्य होता है वो कानून को लागू करना होता है। क्लियर? और इसी तरह से आगे हम देखें न्यायपालिका, केंद्र में उच्चतम न्यायालय होता है और राज्य में उच्च न्यायालय होते हैं और इसका जो कार्य होता है वो कानून का पालन कराना होता है। क्लियर? तो यहाँ पर इस तरह से हमने देखा कि जो सरकार है उसके तीन अंग हैं, व्यवस्थापिका, कार्यपालिका और न्यायपालिका। क्लियर? व्यवस्थापिका को केंद्र में संसद कहते हैं और राज्य में विधानमंडल, और इसका कार्य कानून बनाना होता है। और कार्यपालिका को केंद्र में मंत्रिपरिषद कहते हैं, राज्य में राज्य मंत्रिपरिषद कहते हैं और कार्य इसका का-, क्या होता है, कानून लागू करना। क्लियर? और न्यायपालिका का जो केंद्र में नाम होता है वो होता है उच्चतम न्यायालय के नाम से और राज्य में उच्च न्यायालय के नाम से, और इसका जो कार्य होता है कानून का पालन कराना होता है। क्लियर? यहाँ पर हमने देख लिया। अब हम देखते हैं संसद क्या होती है। लोकसभा, राज्यसभा तथा राष्ट्रपति को मिलाकर संसद बनती है। तो दोस्तों, अगर हमसे ये कोई प्रश्न करे कि संसद क्या है, तो संसद राज्यसभा, लोकसभा और राष्ट्रपति को मिलाकर ही बनती है।
संसद संघ सरकार की व्यवस्थापिका है। क्लियर? यहाँ पर हमने देखा है ये सारी चीज़ें। यहाँ पर देखिए, व्यवस्थापिका में जो केंद्र में होती है वो संसद होती है और जो राज्य में होती है वो विधानमंडल होती है। क्लियर? तो दोस्तों यहाँ पर अब आपका क्लियर हो गया कि संसद क्या है, पार्लियामेंट जिसे हम कहते हैं। तो ये लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति को मिलाकर ही संसद का निर्माण होता है। संसद संघ सरकार की व्यवस्थापिका भारतीय लोकतंत्र में संसद सर्वोच्च है क्योंकि संसद सदस्य जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या ध्यान देना है कि जो संसद होती है वो जनता के द्वारा ही प्रत्यक्ष रूप से चुनकर आती है। तो दोस्तों यहाँ पर हम आपको ये इन्फॉर्म करना चाहते हैं कि आपका हिंदी विषय का सिलेबस कंप्लीट हो गया, जिसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिलेगी और साथ ही चैनल के प्लेलिस्ट में भी सारे लिंक अवेलेबल हैं और TargetTeacherJob टेलीग्राम चैनल पर ये सारे लिंक अवेलेबल हैं, पीडीएफ भी इसकी अवेलेबल है। तो आपको जहाँ भी सुविधा हो आप वहाँ से अपनी स्टडी करिए। और दोस्तों वीडियो को लाइक ज़रूर कर दिया करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करके, और अगर आप चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब भी कर लिया करिए, क्योंकि दोस्तों मेरी मेहनत तभी सार्थक है जब आपका मुझे सहयोग मिलेगा, सपोर्ट मिलेगा। तो यहाँ पर हम लोग देख रहे हैं लोकसभा, तो चलिए देखते हैं अब ये संसद के अंग, संसद के अंतर्गत कौन-कौन चीज़ें आती हैं, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति। अब हम सबसे पहले आज इस वीडियो में हम लोग देखेंगे लोकसभा। चलिए लोकसभा देखते हैं। लोकसभा संसद का पहला तथा निचला सदन है। तो दोस्तों इसको पहला सदन भी कहते हैं, निचला या निम्न सदन भी कहते हैं। तो पूरे देश में सभी राज्यों की जनता द्वारा चुने हुए लोग इस सभा में आते हैं। आगे हम डिटेल से जानने की कोशिश करेंगे। तो दोस्तों लोकसभा जो होती है वो जनता के द्वारा चुने हुए प्रतिनिधि ही इसके अंग होते हैं। अब हम सबसे पहले ये जानते हैं कि जो लोकसभा है उसके सदस्य बनने के लिए कौन-कौन सी योग्यताएँ होनी चाहिए। तो चलिए देखते हैं, लोकसभा सदस्य बनने के लिए निम्न योग्यताएँ होनी चाहिए। नंबर वन पर है चुना, जो भी चुनाव लड़ने वाला है वो भारत का नागरिक हो। और नंबर दो पर हम देखें तो इस जो उसकी आयु हो, यानी कि उसकी उम्र 25 साल या उससे अधिक आयु हो। क्लियर? यानी कि 25 साल से कम उस, उसकी आयु नहीं होनी चाहिए जो भी लोकसभा का सदस्य बने। और नंबर थ्री पर हम देखें किसी सरकारी लाभ के पद पर ना हो। और नंबर यहाँ पर देखिए ये आपका नंबर थ्री दो बार हो गया, ये नंबर फोर हो जाएगा आपका, ये नंबर फोर, ये नंबर फाइव और ये नंबर सिक्स। क्लियर? यहाँ पर देखिए वो पागल या दिवालिया ना हो। और नंबर फोर पर है संसद अथवा न्यायालय द्वारा लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए उसे अयोग्य घोषित ना किया गया हो। और नंबर फाइव पर हम देखें तो देश की सुरक्षा और अखंडता में विश्वास रखता हो। तो ये कुछ योग्यताएँ हैं जो लोकसभा सदस्य बनने के लिए होनी चाहिए। क्लियर? यहाँ पर आपको कुछ भी रटने की जरूरत नहीं है। यहाँ पर देखिए चुनाव लड़ने के लिए वो भारत का नागरिक होना चाहिए, उसकी आयु जो है पच्चीस वर्ष से कम नहीं होनी चाहिए, वो किसी भी सरकारी लाभ पद पर ना हो और पागल या दिवालिया ना घोषित किया गया हो और संसद अथवा न्यायालय द्वारा लोकसभा चुनाव लड़ने के लिए उसे अयोग्य ना घोषित किया गया हो। तो ये सारी चीज़ें ध्यान रखनी है और देश की सुरक्षा और अखंडता में वो विश्वास रखता हो। क्लियर? तो ये कुछ महत्वपूर्ण योग्यताएं हैं। अब हम चलते हैं यहाँ पर लोकसभा का कार्यकाल क्या है देखने। तो दोस्तों लोकसभा का जो सदस्य होता है उसका कार्यकाल पाँच वर्ष के लिए होता है। लेकिन अगर हम बात करें प्रधानमंत्री की सलाह पर राष्ट्रपति इसके पहले भी इसे भंग कर सकती है। यहाँ पर हम देखें चुनाव के लिए पूरे भारत को जनसंख्या के आधार पर बहु यहाँ पर बहुत से निर्वाचन क्षेत्रों में बांट दिया जाता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि उचित रूप से चुनाव हो और प्रत्येक क्षेत्र से प्रतिनिधि मिले, इसके लिए जनसंख्या के आधार पर निर्वाचन क्षेत्रों को बांट दिया जाता है। और इस प्रकार जिस राज्य की जितनी बड़ी जनसंख्या होती है लोकसभा में उसके प्रतिनिधि भी उतने ही अधिक होते हैं। क्लियर? यहाँ पर क्या ध्यान देना है कि जो भी क्षेत्र है वो जनसंख्या के आधार पर उसका निर्वाचन क्षेत्र निर्धारित होगा और उसी निर्वाचन के आधार पर ही जो प्रतिनिधि चुनकर आते हैं वो प्रत्येक राज्य से चुनकर आते हैं जनसंख्या के आधार पर। क्लियर? जैसे अगर हम बात करें पूरे देश में उत्तर प्रदेश की जनसंख्या सबसे अधिक है, इसलिए लोकसभा में उत्तर प्रदेश के सबसे अधिक अर्थात 80 प्रतिनिधि होते हैं। क्लियर? आगे हम देखें लोकसभा के सदस्य संख्या क्या है। लोकसभा में अधिक से अधिक 545 सदस्य हो सकते हैं, जिसमें से पाँच सदस्य देश की जनता द्वारा प्रत्यक्ष रूप से चुने जाते हैं। इसके अतिरिक्त अगर हम बात करें सदन में एंग्लो इंडियन समुदाय का उचित प्रतिनिधित्व ना हुआ तो राष्ट्रपति द्वारा इस समुदाय के दो प्रतिनिधियों को मनोनीत कर सकता है। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या ध्यान देना है कि जो यहाँ पर 545 और 543 सदस्य संख्या दी हुई है, ध्यान से देखिए ये 545 है, लेकिन इसमें से पाँच सदस्य ही चुने जाते हैं और दो सदस्य राष्ट्रपति के द्वारा मनोनीत किए जाते हैं। क्लियर? एंग्लो इंडियन समुदाय से। क्लियर? यहाँ पर देखिए आगे हम चलें, लोकसभा के पदाधिकारी के विषय में जानते हैं। लोकसभा का एक अध्यक्ष तथा एक उपाध्यक्ष होता है, जिसको हम स्पीकर, डिप्टी स्पीकर कहते हैं। लोकसभा के सदस्य अपने में ही इनको चुनते हैं। तो दोस्तों यहाँ पर हमें क्या ध्यान देना है कि जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है वो उन्हीं सदस्यों में से होता है जो लोकसभा में चुनकर आए हैं और यह निष्पक्ष होकर अपना कार्य करते हैं। जो अध्यक्ष होता है वो निष्पक्ष होकर अपना कार्य करता है। वो यहाँ पर किसी भी पर्टिकुलर पार्टी या पर्टिकुलर व्यक्ति के प्रति ध्यान ना दे करके सबके प्रति निष्पक्ष होकर कार्य करता है। क्लियर? यहाँ पर हमें देखना है कि सदन में अनुशासन बनाए रखना है, जो लोकसभा का अध्यक्ष होता है उसका कार्य होता है और जो भी सदन है उसके कार्यों को सही ढंग से संचालित करना भी उसका कार्य है। राष्ट्रपति को लोकसभा के निर्णयों की सूचना देना तथा किसी विषय या विधेयक जो भी विधेयक है उस पर मतदान कराना अध्यक्ष का ही कार्य है। तो दोस्तों यहाँ पर जो भी राष्ट्रपति हैं उनको लोकसभा के विषय में की सूचना देना कह सकते हैं हम, और साथ ही जो भी विषय हैं विधेयक के लिए उन विषयों पर मतदान कराना भी अध्यक्ष का ही कार्य होता है। क्लियर? अब हमें ये देखना अध्यक्ष की अनुपस्थिति में ये सब कार्य कौन करता है। अगर अध्यक्ष सपोज that अगर अध्यक्ष नहीं है उस समय तो जो अध्यक्ष का कार्यभार है सदन के प्रति वो सारी चीज़ें, वो जिम्मेदारी उपाध्यक्ष निभाता है, यानी कि जो डिप्टी स्पीकर होता है। क्लियर? अब हम देखते हैं यहाँ पे लोकसभा के कार्य क्या-क्या हैं। लोकसभा का कार्य है कानून बनाना और मंत्रिपरिषद के कार्यों पर अपना नियंत्रण रखना। तो दोस्तों यहाँ पर इसके पहले ही हम लोगों ने डिस्कस किया कि जो अध्यक्ष होता है वो सारे सदन के कार्यों पर नियंत्रण रखता है, सदन का अनुशासन मेंटेन करके रखता है। और यहाँ पर हम देखें तो जो कानून में संशोधन करना होता है वो भी लोकसभा का ही कार्य होता है। क्लियर? यहाँ पर हम देखें लास्ट है कि जनता पर कर लगाने और खर्च करने का निर्णय भी लोकसभा लेती है। तो दोस्तों यहाँ पर लोकसभा के विषय में आज हमने पूरी डिटेल पढ़ी। तो आपको मुझे लगता है कि यहाँ पर कुछ भी आपको ऐसा नहीं है कि जो लोकसभा के विषय में ना आपने जाना हो। तो दोस्तों यहाँ पर हम बात करेंगे आज के प्रश्न की। आपके लिए आज का प्रश्न है कि लोकसभा में उत्तर प्रदेश के द्वारा कितने प्रतिनिधि चुने जाते हैं। फिर से क्वेश्चन सुनिए, लोकसभा में उत्तर प्रदेश से, से कितने प्रतिनिधि चुनकर जाते हैं? क्लियर?
तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और कमेंट करके हमें ज़रूर बताइएगा कि हमारा ये प्रयास आपको कैसा लगता है। और अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन बटन को ज़रूर प्रेस कर लिया करिए और वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करिए। तो इसी तरह से आप अपनी मेहनत जारी रखिए, अपना ध्यान रखिए, अपनों का ध्यान रखिए, अपने आसपास सफाई रखिए। हमसे जुड़ने के लिए थैंक यू सो मच. जय हिंद।